माहौल से लीडर हैं हमारे।
जी नमस्कार, आप देख रहे हैं the fourth estate news network, मैं हूं रंजन। महाराजा हरि सिंह की छुट्टी की डिमांड तो पिछले काफ़ी समय से चल रही है और उसके बाद बड़े सारे प्रदर्शन हुए, तवी का पुल ब्लॉक किया गया, एलजी साहब के साथ मीटिंग हुई और उस मीटिंग में आश्वासन मिला कि हाँ, अब खुशखबरी जो है वो मिल सकती है जम्मू वासियों को, पूरे जम्मू कश्मीर को, कि अब महाराजा हरि सिंह के जन्म दिवस पर छुट्टी घोषित की जाएगी। लेकिन कल जब कैलेंडर निकला उसके बाद कई सारे लोगों के चेहरे मायूस हुए होंगे, कई सारे लोगों के हाथ मायूसी हाथ लगी होगी और कई सारे लोगों को दुख भी होगा वो कैलेंडर देख के, क्योंकि महाराजा हरि सिंह जी के जन्म दिवस पर छुट्टी एक बार फिर घोषित नहीं की गई। ऑफिशियल कैलेंडर था जम्मू कश्मीर गवर्नमेंट का और उसमें भी एक बार कहीं पर भी वो छुट्टी का जिक्र नहीं था। विलय दिवस की छुट्टी ज़रूर थी, लेकिन महाराजा हरि सिंह जी के जन्म दिवस की छुट्टी नहीं थी। ऐसे में क्या जम्मू के लोगों के साथ धोखा हुआ है एक बार फिर से? इस सब पर बात करने के लिए मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं Rajinder Singh Manhas, जो कि चीफ पैट्रॉन है युवा राजपूत सभा के। सर, स्वागत आपका the fourth estate में।
Welcome.
जी सर, सबसे पहले तो जब कैलेंडर देखा उसमें छुट्टी कहीं पे भी नहीं थी, क्या कहना चाहते हो इस पूरी चीज़ को लेकर? कितना फील था, कितना दुख था कि आश्वासन मिलने के बाद भी छुट्टी नहीं मिली?
देखिए चीज़ बात यह है कि युवा राजपूत सभा पिछले दस साल से रेगुलर इस धरने, प्रदर्शन और रैलियां करती आ रही है, जो महाराजा हरि सिंह जी के लिए छुट्टी मांग रहे हैं। वो अपने लिए छुट्टी नहीं मांग रहे, पूरे जम्मू प्रोविंस के लिए, पूरे जम्मू कश्मीर के लिए, लद्दाख के लिए, कि जो ऐसे हमारा राजा थे हमारे, जिनको याद किया जाए, उनके नाम पे एक छुट्टी होनी चाहिए, जिन्होंने अपनी पूरी स्टेट को पूरा एक रखा था और अपने तन मन धन से इसको सींचा और डोनेट करके वो बाहर चले गए। ऐसे महाराजा नहीं मिल सकते जो खरीदी हुई चीज़ को डोनेट कर दें और उसके बाद ये हमारा जो समाज है, ये जो हमारा डोगरा समाज है खासकर, वो तो कभी उनको भूल नहीं सकता। और आज जो हालात हैं पिछले डेढ़ साल से हमारी एडमिनिस्ट्रेशन के साथ बीच में बात भी चल रही थी, जैसे आपने कहा गवर्नर साहब की ने आश्वासन देने के बाद ये क्या किया, तो आपने बिल्कुल सही कहा। आज लोगों को एक बार, जम्मू के लोगों को एक बार दोबारा निराशा हाथ लगी है। सब कम्युनिटीज़ को बड़ा महसूस हुआ है कि ये लोग अगर एक महाराजा को जस्टिस नहीं दे सकते, एक आम आदमी को क्या जस्टिस देंगे। यहाँ पर वो प्रश्न चिन्ह लग गया है और सर्व समाज का ये मानना था कि महाराजा हरि सिंह जी की छुट्टी होनी चाहिए। बड़े दुख के साथ ये कहना पड़ता है, जब कल कैलेंडर देखा गया और ये महसूस किया गया कि शायद ये कुर्बानियाँ ही मांगते हैं, हर चीज़ को जदोजहद पे ही मानते हैं। अगर कुर्बानियों की भी बात आती है तो ये कुर्बानियाँ युवा राजपूत सभा और ये पूरा डोगरा समाज सब इसको देने के लिए तैयार है।
मुझे बड़ा अफसोस से ये कहना पड़ता है कि हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी, उनसे स्पेशली अब ये कहा गया था, मेमोरेंडम भी भेजे गए थे गवर्नर थ्रू के थ्रू, गवर्नर साहब को भी भेजे गए, एडमिनिस्ट्रेशन को भी भेजे गए। मुझे लगता है उनको जम्मू कश्मीर के लोगों की भावनाओं की कदर बिल्कुल भी नहीं है। जिनको महाराजा साहब की कदर नहीं है तो बाकी क्या होगी, ये बड़े अफसोस से कहने पड़ता है कि आज इस कैलेंडर को देख के ये महसूस होता है।
जी, एक चीज़ और जानना चाहूँगा आपसे, जब आपकी मुलाकात हुई, युवा राजपूत सभा की मुलाकात हुई एलजी साहब से, उस वक्त शायद भारतीय जनता पार्टी की तरफ से शायद रविंदर रैना जी भी वहाँ पर मौजूद थे, तो क्या उनकी तरफ से भी डिमांड रेज़ की गई थी कि इसमें छुट्टी मिलनी चाहिए? और अगर ये रेज़ की गई थी तो फिर उनकी सुनवाई आखिर क्यों नहीं हुई?
देखिए, रविंद्र रैना जी का सवाल जहाँ तक रहा, रविंद्र रैना सिंह जी हमारे यहाँ पर तेईस जो हमारी पिछली नवंबर थी, तब उनको वहाँ पर रोका गया पुल के ऊपर और वहाँ से उनको बुलाकर स्टैचू के पास लगा गया, कसम दिलाई गई कि आप क्या चाहते हैं, महाराजा हरि सिंह की छुट्टी होनी चाहिए। तो वो हड़बड़ाहट में जैसे भी हो उन्होंने उस वक्त कहा नहीं होनी चाहिए। मगर बीजेपी की ये जो दोगली नीति है ये बिल्कुल सामने आ गई। कहना कुछ है, करना कुछ है, और दिखाने के लिए महाराज साहब का फोटो इन्होंने अपने दफ्तरों में लगा के रखा है। लोगों के भावनाओं के साथ खेलते हैं। उस महाराज को जो हमारे सिर के ताज थे, जम्मू कश्मीर की शान थे, उनके लिए भी इन्होंने सियासत के दरवाजे खुले छोड़ दिए और सियासत करते हैं आज उनके नाम पे भी उनका फ़ोटो ऑफिस में अंदर लगाने के लिए, वोट बैंक के लिए, मगर दिल में उनके लिए एक दो कौड़ी की भी इज्जत नहीं है। ऐसे लोगों को क्या होगा, ये आने वाला जो टाइम है, जम्मू के डोगरा लोग जो समाज है वो इनको बताएगा कि अगर आप ऐसे शख्स के साथ भी धोखा करेंगे तो लोग आपको क्या करने वाले हैं, क्या समझने वाले हैं। वो थोड़ी देर के बाद जो राजपूत सभा जब सड़कों पे निकलेगी और इनके जो पर्दे हैं, हमने पहले भी कहा कि जो बड़े बड़े लोग हैं इनके घरों के घेराव करेंगे और उनको मजबूर करेंगे अपने साथ बैठने के लिए कि जम्मू के लोगों के साथ धोखा मत करो। ऐसे जो हमारे महाराज हरि सिंह जी थे, अगर आप उनके साथ भी धोखा करोगे तो ये अवाम जम्मू कश्मीर के लोग आपको माफ़ करने वाले नहीं हैं। आपको साथ होके ये सब कुछ करना पड़ेगा।
जी, एक चीज़ आपसे जानना चाहूँगा, थोड़ा सा अलग से प्रश्न है, लेकिन पीडीपी और भारतीय जनता पार्टी ने इकट्ठे सरकार बनाई, इकट्ठे सरकार में काम भी किया, और उस वक्त मुझे याद है शायद सितंबर का महीना था 2017 का, जब एक दिन रह गया था, एक या दो दिन रह गए थे महाराजा साहब की जयंती को, जन्मदिवस को, तब उस टाइम के एक्स सीएम जो है, उप मुख्यमंत्री जो है, उन्होंने चीफ मिनिस्टर उस टाइम की जो थी, एक्स सीएम जो हमारी महबूबा मुफ्ती, उनको लेटर लिखी थी कि महाराजा हरि सिंह के जन्मदिवस की छुट्टी घोषित होनी चाहिए, लेकिन तब भी वो छुट्टी घोषित नहीं हो पाई थी। आखिर क्या मजबूरी थी? क्या उस वक्त सीएम जो महबूबा मुफ्ती थी वो छुट्टी उस टाइम पे घोषित नहीं कर सकते थे, या कोई पॉलिटिकल मजबूरी थी, राजनीतिक मजबूरी थी कोई?
आज आपके सामने मैं साफ बात कहना चाहूँगा
जी।
जब ये बात हुई थी, वहाँ कैबिनेट की सब मंत्रियों को वहाँ बुलाया गया, तो बात हुई महाराजा हरि सिंह जी के ऊपर। महबूबा जी ने निर्मल सिंह जी से पूछा था कि क्या करना है, तो निर्मल सिंह जी ने पहले तो क्वेश्चन ये पुट अप किया था, मगर जब मैडम महबूबा जी ने कैबिनेट बुला के ये बात की थी तो निर्मल सिंह जी ने कहा था कि अभी रुक जाइए। वो रुक जाना ही आज तक महाराजा हरि सिंह जी की छुट्टी को नहीं करवा सका।
क्या ऐसी बात सच में हुई थी वहां पर?
बात हुई थी, आप जो कैबिनेट मंत्री थे, हमारे लोग जो थे, जो सियासत के अंदर सारा ध्यान रखते हैं, उन सबको ये पता है। मगर वोट बैंक की राजनीति के लिए ये चाहते थे कि सब लोग हमारे साथ ही चल पड़े और उसके बाद हम छुट्टी करवाएंगे, ये बात वो हो गई। मगर इस मुद्दे को युवा राजपूत सभा ने पिछले 10 साल से ले रखा था। निर्मल सिंह जी को पता था ये क्रेडिट किन लोगों को चले जाना है, किन लोगों के लिए बात होगी, मगर वो पर्सनल बीजेपी के लिए ले जाना चाहते थे, इसलिए वो बात बनती बनती रह गई। ये बात सच है। महबूबा मुफ्ती जी अगर ऐसी होती तो महाराजा हरि सिंह जी को पार्क का वो इनॉग्रेशन ना करते, वहाँ करोड़ों रुपए लगाकर उनका स्टैचू ना लगाते। जम्मू कश्मीर के लिए सब पार्टियों ने अपनी अपनी जगह इज्जत दी और हम ये कहते हैं, मगर जब बीजेपी की बात आती है, जिस बीजेपी के पास अपने 25 एमएलए थे, वो जो छुट्टी हमें मिलनी थी लोअर हाउस में और अपर हाउस में, अगर अपर हाउस में हो जाती है तो लोअर हाउस में क्यों नहीं हो सकी? वहां तो उनके एमएलए थे। बीजेपी ने उस वक्त वहां समर्थन नहीं दिया, आज वो आधी छुट्टी रह गई है। अपर हाउस का मतलब आप समझते हैं, हमारे जो, जो ये होते हैं एमएलसी, ये वो होते हैं, और जो हमारे एमएलए होते हैं वो लोअर हाउस को गिना जाता है, और लोअर हाउस के अंदर वो छुट्टी पास नहीं हो पाई, मगर अपर हाउस में वो छुट्टी पास हो गई थी।
एक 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 चीज
उसके बाद
एक चीज एक चीज जानना चाहूंगा, आपने अपर हाउस और लोअर हाउस की बात की है, निर्मल सिंह जी की भी बात की, लेकिन एक सवाल आपसे रहेगा क्या महबूबा मुफ्ती को जो उस टाइम पे सीएम थी, वो चीफ मिनिस्टर थी स्टेट की, क्या उनको ज़रूरी था उन लोगों से पूछना?
जी,
वो खुद से भी ऐसा कर सकती थी, एक मिसाल कायम कर देते कि उन्होंने छुट्टी घोषित की है।
बात ये थी कि यहाँ पर जो मैडम महबूबा मुफ्ती जी सीएम थे, मगर वो रिप्रेजेंट श्रीनगर को करते थे।
ओके,
यहाँ बीजेपी की जो बात थी वो जम्मू को रिप्रेजेंट करते थे। जब यहाँ जम्मू की कोई खित्ते की डोगरों की बात होगी तो वो यहाँ के लोगों से बात करके ही उसको हल कर सकते हैं, अपनी मनमर्जी नहीं चलती है।
बिल्कुल
बात यह है कि जो जिन्होंने करना होता है, जहाँ जिन्होंने करवाना होता है, उनके दिल साफ होने चाहिए। आज भी क्या बात है, आज गवर्नर साहब किसके हैं, अगर दिल्ली में सरकार किसकी है, कौन मना कर रहा है? हम अगर पॉलिटिकल पार्टी महबूबा जी पर बात करेंगे, निर्मल सिंह जी बात करेंगे, वो छोड़ दीजिए। आज किसकी सरकार है बताइए? हमें एलजी साहब ने बुलाकर बात की, हमारी पूरी समस्या सुनी और हमने बताया कि ये बात ऐसे ऐसे है और ये होना चाहिए, लोगों के हित के लिए है, नई जनरेशन की जो आने वाली जनरेशन है उसके लिए अवेयरनेस की बात है। कौन पूछे, कल कौन जानेगा कि यहाँ पर महाराजाओं का किसका राज था।
बिल्कुल सही।
उनके किताबों से नाम मिटाने की शुरू कर दिए थे। आज ये हालत बन चुकी है। बीजेपी एक तो सामने से कहती है, मगर दूसरे समय आज कैलेंडर को देख के यही महसूस होता है कि क्या ये एलजी साहब किसके लिए हैं, जो सेंटर में सरकार बैठी है वो किसकी है, और यहाँ के जो लीडरशिप बीजेपी की है वो क्या कर रही है, ये तो सामने दिखता है ना।
कहीं ना कहीं मानते हैं जम्मू के साथ धोखा हुआ है, जम्मू के लोगों के साथ धोखा हुआ है।
बिल्कुल धोखा हुआ है और ऐसा हुआ है जो किसी ने महसूस नहीं किया था। इस बार तो गारंटी थी कि सबसे बड़ी जो बात थी, तवी पुल को कितनी बार बंद कर चुके हैं, अब इसके बाद क्या लोगों का खून खराबा चाहते हैं ये? अब मुझे बताइए इसके बाद क्या बचता है? अब युवा राजपूत सभा के पास यहां पर टोटली बंद करने के बगैर कोई चारा नहीं है।
मैं वही आपसे जानने वाला था कि आने वाले समय में, फिलहाल अभी तो कुछ नहीं किया गया है, आज उतना ज़्यादा कुछ नहीं किया गया, लेकिन जिस प्रकार से छुट्टी घोषित नहीं हुई है, आने वाले समय में युवा राजपूत सभा क्या कदम उठाने वाली है? क्या ऐसा कोई कदम तो नहीं उठाने वाली जिस प्रकार से किसान आंदोलन चला, क्या उस, उसकी तर्ज पर चलेगा या फिर कोई और तरीके से जो है आंदोलन चलाया जाएगा इसको लेकर?
अभी तो हमारी कोर कमेटी की मीटिंग होगी और सर्वदलीय मीटिंग होगी सब जब बैठ के, और सबसे बड़ी जो बात है, जो लगता है आने वाले दिनों में, मुझे लगता है हर डिस्ट्रिक्ट के अंदर ये प्रदर्शन होंगे। वैसे तो हम जम्मू के अंदर ही करते थे, अब हर डिस्ट्रिक्ट के अंदर होंगे और इनको बताया जाएगा कि अगर लोगों के दिलों में महाराजा हरि सिंह जी बसते हैं तो वो छुट्टी लेना भी जानते हैं। और ये लोगों की अगर आवाज़ को दबाया गया और ख़ासकर बीजेपी ने इसको दबाने की कोशिश की है, इनका इनको खमियाजा भुगतना पड़ेगा आने वाले वक्त में।
यानी कि हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं अब आने वाले वक्त में महाराजा साहब की जो जन्म दिवस है उसकी छुट्टी को लेकर प्रदर्शन अब जोर तरीके से,
ये जद्दोजहद और तेज होगी। जिन्होंने हमें बड़े प्यार से आश्वासन देकर, गवर्नर साहब ने भी हमें आश्वासन देकर कहा था आपको गुड न्यूज़ जल्दी मिलेगी। यहाँ के जितने भी लीडर्स हैं उन्होंने भी बड़े बढ़ चढ़ कर कहा, जो आज जम्मू जम्मू डोगरे, जम्मू जम्मू डोगरे, उन्होंने भी बात हमसे की और बाकी लोगों ने भी हमसे बात की। आज उन्होंने साबित करके रख दिया कि हमें वो जम्मू के लोगों को सिर्फ धोखे के सिवाय कुछ नहीं दे सकते।
एक चीज़ और आप आपसे जानना चाहूँगा, लास्ट, ये लास्ट क्वेश्चन रहेगा आपसे। जिस प्रकार से मुझे याद है राजन सिंह हैप्पी जो है, उन्होंने ये चीज़ कही थी, जो प्रधान है युवा राजपूत सभा के, उन्होंने ये चीज़ भी कही थी कि अगर हमें टेंट लगाकर यहाँ बैठने की ज़रूरत भी पड़ेगी तवी पुल पे, हम वो चीज़ भी करेंगे। क्या हमें वैसा कुछ देखने को मिल सकता है?
बड़ी जल्द सब्र का एक बांध जो है इन्होंने इस कैलेंडर के बाद हमारा तोड़ दिया है। अब आगे की रणनीति मिल बैठ के, कोर कमेटी के अंदर बैठ के और बाकी मीटिंगें करके हमने वो क्लियर कर लेनी है और वह आपको जल्द ही दिखेंगे कि ऐसे प्रदर्शन बड़ी तेज होंगे और इनकी सारी जिम्मेदारी एडमिनिस्ट्रेशन पर और हमारे एलजी के जो हैं, एलजी साहब के ऊपर होगी, क्योंकि विश्वासघात के बाद कुछ बचता नहीं। और एजिटेशन आपने मुझे पहले कहा, जैसे हमारे किसानों ने की है, शायद उससे भी ज़्यादा सख्त हो सकती है। ये महाराजा हरि सिंह की बात की पर मसला है। ये जम्मू कश्मीर के उस शख्स के ऊपर, उसकी शख्स के लिए है जिन्होंने अपना तन मन धन स्टेट के लिए लुटा दिया। और जो आप बात कर रहे थे कि छुट्टी, हमने जब जिनकी छुट्टी मिली थी असेशन डे की, वो हमने नहीं मांगी थी, ना जम्मू के लोगों ने मांगी थी। ये बार बार असेशन की बात कर, छुट्टी मिल गई। जम्मू के समाज जितना भी है हमारा डोगरा समाज, उन्होंने सेशन डे की छुट्टी नहीं मांगी थी। उन्होंने महाराजा हरि सिंह के जन्मदिन के ऊपर ही छुट्टी मांगी थी कि उस दिन को याद किया जाए, ये स्टेट किन की थी, किस बात पे थी। वो तो 47 के बाद जो सेशन हुआ वो तो करना था, मजबूरी थी उस वक्त। महाराज साहब तो अकेले रहना चाहते थे, वो कहते थे हमारी स्टेट को छोड़ दिया जाए। मगर हिंदुस्तान के अंदर आइन की कसम खाने के बाद हिंदुस्तान ने उनको कितनी इज्जत दी। आज बात हमारे बीजेपी की लीडरशिप के ऊपर आती है कि ऐसे महाराजा को बरगला के आपने उनसे सेशन पे साइन करवाए थे, क्या इस दिन के लिए करवाए थे कि उनके नाम की एक छुट्टी ना हो सके? जिस खानदान ने उस जम्मू कश्मीर स्टेट को खरीदा था, अगर उसके नाम की छुट्टी ना हो, बड़ी शर्म की बात है। आने वाली पीढ़ियां क्या देखेंगी, जम्मू कश्मीर के लोग बाहर के हिंदुस्तान में क्या बताएंगे? तो ये बात समझने की है, बड़ी दूर की बात है। अब लगता है जो हमारी एलजी सरकार है और जो सेंटर की सरकार है, जम्मू कश्मीर के जल्द ही जल्द आंदोलन देखना चाहती है, लोगों की कुर्बानियां लेना चाहती है, तो जम्मू कश्मीर के लोग कुर्बानियां देने के लिए तैयार हैं। और युवा राजपूत सभा के जो हमारे वॉलंटियर हैं, वो कहते हैं कि हमारे पीठ पे गोली मत मारो, हमारे सीने पे मारना, महाराजा हरि सिंह को हम पीठ नहीं दिखा सकते। तो मैं ये कहना चाहता हूं युवा राजपूत सभा की तरफ से कि हमारे लोग इतने कमजोर नहीं हैं, आप इनको कमजोर मत समझें और ऐसा करने पे मजबूर मत कीजिए कि हालात जब भी कोई मसला हो तो खराब ना हो, और जब अगर खराब होंगे तो सारी की सारी जिम्मेदारी एलजी साहब और उनके गवर्नर साहब की और पूरी एडमिनिस्ट्रेशन की होगी, जिन्होंने 10 साल से लटकाए हुए मुद्दे को भी इंसाफ नहीं दिला सके। और आज एलजी साहब पे हमें बहुत ही ज़्यादा उनसे जो, जो, जो हम चाहते थे कि वो अपने हाथों से ये कर दे, बड़ी निराशा महसूस हुई। अब आगे की रणनीति युवा राजपूत सभा तय करने वाली है, वो आपको जल्द से जल्द पता लग जाएगा।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए।
बहुत बहुत शुक्रिया, thank you.
जी। अ, ये थे मेरे साथ इस वक्त चीफ पैट्रॉन Rajinder Singh Manhas जी, जो कि युवा राजपूत सभा के चीफ पैट्रॉन है, और इन्होंने कहा कि महाराजा साहब की जन्म दिवस पर छुट्टी लेने के लिए कुछ भी करना पड़ेगा तो हम लोग करेंगे, लेकिन महाराजा साहब के जन्म दिवस की छुट्टी लेकर लेंगे, क्योंकि महाराजा साहब की जन्म दिवस की जो छुट्टी है, अगर वो छुट्टी मिलेगी तो आने वाली पीढ़ियों को भी उस छुट्टी के जरिए पता चलता रहेगा कि हमारे महाराजा कौन थे, हमारे कौन से ऐसे महाराजा थे जिन्होंने एक्सेशन हमारा हिंदुस्तान के साथ करवाया था जम्मू कश्मीर का। आप लोगों का क्या कहना है, आप लोग कमेंट बॉक्स में अपनी राय रख सकते हैं। फिलहाल के लिए मुझे दीजिए इजाजत। जय हिंद।